MAACHIS HINDI MOVIE समीक्षा। MAACHIS 1996 की भारतीय राजनीतिक THRILLER film है, जो Gulzar द्वारा लिखित और निर्देशित और R. V. Pandit द्वारा निर्मित है। इसमें CHANDRACHUR Singh, OM PURI, Tabu और Jimmy Sheirgill हैं। यह film 1980 के दशक में Punjab में Sikh विद्रोह के उदय के आसपास की परिस्थितियों को चित्रित करती है। film का संगीत Vishal Bhardwaj ने तैयार किया था और गीत Gulzar ने लिखे थे। यह पार्श्व गायक के रूप में केके की पहली हिंदी film भी थी। film MAACHIS का शीर्षक एक रूपक है जो बताता है कि किसी भी देश के युवा MAACHIS की तीली की तरह होते हैं, जिनका उपयोग दीपक जलाने या फ्यूज बनाने के लिए किया जा सकता है जो डायनामाइट को उड़ा देगा। film दर्शाती है कि कैसे भ्रष्ट राजनीतिक और पुलिस व्यवस्था धार्मिक भेदभाव के आधार पर लोगों को निशाना बनाने और उन्हें वश में करने के लिए जानबूझकर नीतियों और चालों को लागू करती है। film में नायक ऐसे अत्याचारों का शिकार हो जाता है जिससे उसके किरदार में बदलाव आ जाता है। वह पड़ोस में रहने वाले एक साधारण लड़के से एक गुस्सैल प्रतिशोधी व्यक्ति बन जाता है जो न्याय के अपने संस्करण का अनुसरण करता है, क्योंकि इसके लिए जिम्मेदार प्रणाली ने उसे विफल कर दिया है। चवालीसवें राष्ट्रीय पुरस्कारों में MAACHIS ने दो पुरस्कार जीते, संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय film और Tabu के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री। बयालीसवें film फेयर पुरस्कारों में film को सर्वश्रेष्ठ film, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता सहित 10 नामांकन प्राप्त हुए और 4 पुरस्कार जीते, जिनमें Chandrachur के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरुष पदार्पण और Bhardwaj के लिए R. D. Burman पुरस्कार शामिल थे। Tabu ने वीरेंद्र कौर उर्फ वीरन के किरदार के लिए अपना पहला सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का राष्ट्रीय पुरस्कार जीता। छोड़ आए हम केके द्वारा गाया गया पहला हिंदी film गाना था। कहानी 1980 के दशक के मध्य से लेकर अंत तक भारतीय राज्य Punjab में घटित होती है। ऑपरेशन ब्लू स्टार, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या और उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी के Sikh नरसंहार के कारण हिंसक विद्रोह हो रहा है। कहानी फ्लैशबैक की एक श्रृंखला में सामने आती है। जसवंत सिंह रंधावा और उनकी बहन वीरेंद्र वीरन Punjab के एक गांव में अपनी बुजुर्ग मां बीजी के साथ रहते हैं। कृपाल सिंह जसवंत का बचपन का दोस्त और वीरन का मंगेतर है और अपने दादा के पास ही रहता है। सहायक पुलिस आयुक्त खुराना और इंस्पेक्टर वोहरा द्वारा उनके शांतिपूर्ण जीवन को बाधित किया गया है।
वे जिमी की खोज में हैं, जिसने कथित तौर पर भारतीय संसद के सदस्य केदारनाथ की हत्या का प्रयास किया था। पूछताछ करने पर जसवंत पुलिस को जिम्मी नाम के अपने कुत्ते के पास ले जाकर मजाक करता है। उसकी बदतमीजी से गुस्साए खुराना और वोहरा ने पूछताछ के लिए जसवंत को हिरासत में ले लिया। जब जसवंत घर नहीं लौटा तो कृपाल ने उसे ढूँढने के लिए संघर्ष किया, इलाके के पुलिस स्टेशनों का दौरा किया, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली। आखिरकार पंद्रह दिनों के बाद जसवंत वापस लौट आया। वह बुरी तरह घायल हो गया है और उसके पूरे शरीर पर चोट के निशान हैं। कृपाल क्रोधित है क्योंकि एक हानिरहित शरारत के लिए जसवंत को अमानवीय पुलिस बर्बरता का शिकार होना पड़ा। पुलिस की बर्बरता से लड़ने के लिए किसी भी कानूनी तरीके से मदद पाने में असमर्थ कृपाल अपने चचेरे भाई जीतय को ढूँढने निकल पड़ता है, जिसके आतंकवादी समूहों से संबंध हैं। वह उसका पता लगाने में विफल रहता है, लेकिन सनातन को बस में टाइम बम लगाते हुए देख लेता है। कृपाल एक हाईवे रेस्तरां में फिर से उससे मिलता है। वह सावधान सनातन से उसकी व्यथा सुनने के लिए कहता है। सनातन कृपाल को अपने ट्रक पर कमांडर द्वारा संचालित और घरेलू बमों की बोरियाँ और दो उग्रवादियों के साथ यात्रा करने देने के लिए सहमत हो गया। उनके ठिकाने पर पहुँचने पर कृपाल ने अपनी दुर्दशा बताई और पता चला कि कमांडर ने खुद पुलिस मुखबिर होने के कारण जीतय को मार डाला। कृपाल की पृष्ठभूमि, परिवार और दुर्दशा से पूरी तरह वाकिफ कमांडर कृपाल को उनके पास आने के लिए डांटता है, जैसे कि वे पेशेवर हत्यारे हों। वह उससे कहता है कि वह खुद खुराना को मार डाले और समूह उसकी रक्षा करेगा। कृपाल धीरे धीरे समूह के बाकी लोगों का सम्मान अर्जित करता है। सनातन बताते हैं कि कृपाल किसी राष्ट्रवादी या धार्मिक उद्देश्य के लिए नहीं लड़ रहे हैं। वह अपने मौलिक नागरिक अधिकारों के लिए और एक ऐसी व्यवस्था के खिलाफ लड़ रहे हैं जो निर्दोषों को प्रताड़ित करती है और आम लोगों का अवमूल्यन करती है। बाद में कहानी में यह पता चलता है कि सनातन उन्नीस में भारत के विभाजन के दौरान सांप्रदायिक हिंसा से बचे थे। इसके अलावा उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों के दौरान अपने परिवार के अधिकांश लोगों को खो दिया था। सनातन का दावा है कि यह शासक वर्ग राजनीतिक लाभ के लिए समाज को धर्म के आधार पर विभाजित करने की कोशिश कर रहा है।
कृपाल समूह के साथ प्रशिक्षण लेता है और खुराना की हत्या की साजिश रचता है। एक साल के बाद वह एक व्यस्त बाजार में खुराना की हत्या कर देता है। छिपने से पहले वह आखिरी बार जसवंत और वीरन से मिलने जाता है, दोनों उसके कृत्य से भयभीत हो जाते हैं। जब कृपाल अपने ठिकाने पर लौटता है तो उसे वह खाली मिलता है। छुपे रहने के बाद समूह का एक सदस्य उससे संपर्क करता है और संकेत देता है कि उसे यात्रा के लिए तैयार रहना चाहिए। फिर उसे कमांडर द्वारा हिमाचल प्रदेश में समूह के नए छिपने के स्थान पर ले जाया जाता है। कमांडर ने कृपाल को सूचित किया कि पुलिस को खुराना की हत्या के संबंध में उसकी पहचान के बारे में पता है, क्योंकि वे जसवंत से पूछताछ की घटना के तार जोड़ सकते हैं। कृपाल को धीरे धीरे एहसास होता है कि रोजमर्रा की जिंदगी में वापसी संभव नहीं है और उसे यूनिट की कंपनी में सांत्वना मिलती है, जो अब एक नए मिशन की तैयारी कर रही है और मिसाइल फायरिंग विशेषज्ञ के आने का इंतजार कर रही है। स्थानीय नौकरी के लिए आवेदन करने के बारे में सोचते समय कृपाल को सनातन ने चेतावनी दी कि वह अब मीडिया की नज़र में एक बड़ा आतंकवादी है और पुलिस अधिकारियों के लिए पदोन्नति का साधन है। समूह के सदस्यों में से एक, कुलदीप, कुछ विस्फोटकों को अवैध रूप से ले जाते समय पुलिस के साथ टकराव में बाल बाल बच गया, जिससे वह घायल हो गया। अनुभव से भयभीत होकर उसने कनाडा में प्रवास करने का वादा करते हुए सनाथन से उसे घर जाने देने की विनती की। सनाथन अनिच्छा से सहमत हैं। जबकि बाकी यूनिट का मानना है कि कुलदीप घर जा रहा है, उसके बैग में रखा एक बम फट गया और घर जाते समय उसकी मौत हो गई। इसी बीच कृपाल को पता चला कि उसका एक साथी जयमल सिंह कोई और नहीं बल्कि जिमी है, जिसे पुलिस तलाश रही थी। इसके तुरंत बाद मिसाइल शूटर आता है और सनातन वीरेंद्र कौर का परिचय देता है। कृपाल यह जानकर हैरान हो जाता है कि वीरेंद्र उसकी मंगेतर वीरन है। अंततः वे अकेले में एक साथ बात करने के बाद कृपाल यह जानकर भयभीत हो जाते हैं कि खुराना की हत्या के बाद जसवंत को पूछताछ के लिए ले जाया गया था। जेल में उसे बुरी तरह पीटा गया और आत्महत्या करने के लिए मजबूर किया गया। इस त्रासदी की जानकारी मिलते ही उनकी मां की मृत्यु हो गई और वीरन अकेला रह गया। इंस्पेक्टर वोहरा से रोजाना मिलने के बाद वीरन ने कृपाल के नक्शेकदम पर चलने और उसके साथ फिर से जुड़ने का फैसला किया। कृपाल और वीरन के बीच फिर से नजदीकियां बढ़ने लगीं।
वीरन घर में एक स्वागत योग्य सदस्य है, जो सामान्य जीवन की साधारण खुशियां डाकू गिरोह में लाता है और दूसरों, विशेषकर सनाथन और वजीर के साथ घनिष्ठ मित्रता विकसित करता है। यह मिशन सांसद केदारनाथ की हत्या की साजिश के रूप में सामने आया है, जो जिमी की हत्या के प्रयास से बच गए थे, जब वह एक स्थानीय सिख मंदिर की यात्रा के लिए पहुंचे। साथ रहने के दौरान कृपाल और वीरन ने चुपचाप शादी करने का फैसला किया। वीरन चुपचाप कृपाल से साइनाइड की गोली चुरा लेता है, जो समूह के प्रत्येक सदस्य के पास होती है, और यदि कभी पुलिस द्वारा पकड़ा जाता है तो उसे इसका उपयोग करना होता है। निगरानी शुरू करने के लिए सिख मंदिर का दौरा करते समय कृपाल ने इंस्पेक्टर वोहरा को देखा, जो केदारनाथ की यात्रा के दौरान सुरक्षा व्यवस्था के प्रभारी थे। कृपाल वोहरा का उस घर में पता लगाता है जहां वह रह रहा है, लेकिन उसे मारने का प्रयास करते समय वोहरा को पकड़ लिया जाता है और पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। इस बीच समूह के सदस्यों में से एक ने कृपाल को वोहरा के आवास में प्रवेश करते हुए देख लिया। यह तर्क देते हुए कि यदि कृपाल वफादार होता तो उसने खुद को मारने के लिए साइनाइड की गोली ले ली होती, सनाथन ने निष्कर्ष निकाला कि कृपाल एक पुलिस मुखबिर था। सनाथन ने वीरन पर कृपाल की मदद करने का भी आरोप लगाया और उसे घर में नजरबंद करने का आदेश दिया। मिशन के दिन सनाथन समूह को जाने का आदेश देता है और वजीर को वीरन को मारने के लिए कहता है। हालांकि वीरन छूट जाता है और वजीर को मार डालता है। इस बीच जयमल और सनातन ने साजिश को अंजाम दिया। एक पुल पर केदारनाथ के काफिले को रोकते समय जिमी की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। योजना के अनुसार सनातन ने केदारनाथ की कार को उड़ाने के लिए मिसाइल दागी। भागते समय सनाथन को पुलिस द्वारा नहीं बल्कि स्वयं वीरन द्वारा बारीकी से ट्रैक किया जाता हुआ पाता है। वीरन उसे फुसलाकर जंगल की गहराई में ले जाता है और गोली मारकर उसकी हत्या कर देता है। वीरन, जिसे समूह के सदस्य के रूप में उजागर नहीं किया गया है, जेल में कृपाल से मिलने जाता है। वह कृपाल को गले लगाती है और उसे गले लगाते समय वह कृपाल को साइनाइड की गोली खिलाती है और चली जाती है। film का अंत कृपाल के जेल के बिस्तर पर शांति से मृत पड़े एक शॉट और एक चलती पिकअप ट्रैक्टर के पीछे के शॉट के साथ होता है, जहां वीरन नाक से खून बह रहा है और शांति से सीधा सो रहा है, जो दर्शाता है कि उन दोनों ने साइनाइड की गोली ली थी।